भारत और साउथ अफ्रीका के बीच पहला टेस्ट सेंचुरियन में खेला जा रहा है। आपको बता दें कि टॉस जीत के साउथ अफ्रीका ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। हालांकि अगर पिच को देखें तो सब यही कह रहे थे कि जो भी टीम टॉस जीते उसे पहले बल्लेबाजी लेना चाहिए, लेकिन टेम्बा बाउमा कुछ अलग टेंजेंट में चलते हैं तो उन्होंने गेंदबाजी करने का फैसला किया और हालांकि ये जो फैसला था उनके हित में साबित हुआ, क्योंकि आपको बता दें कि फर्स्ट सेशन में ही तीन विकेट इंडिया के गिर चुके थे, जिसमें से rohit sharma, यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल जो कि नंबर तीन पे बल्लेबाजी करने आए थे, इन तीन बल्लेबाजों का विकेट बड़े ही सस्ते में तीन बल्लेबाज जो थे आउट हो चुके थे। साउथ अफ्रीका के बॉलर्स ने इन तीन बल्लेबाजों का विकेट ले लिया था। आपको बता दें कि rohit sharma का जो आउट होना है वो बहुत चर्चा में चल रहा है, क्योंकि जिस हिसाब से वो आउट हुए बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके से आउट हुए, क्योंकि rohit sharma हमेशा ही हम जानते हैं कि rohit sharma का फेवरेट शॉट है पुल मारना। शॉर्ट बॉल पे पुल मारते हैं वो, चाहे वो चौका जाता है चाहे वो छक्का जाता है। लेकिन पहली बार rohit sharma, पहली बार तो नहीं होगा लेकिन बहुत रेयर देखा जाता है कि rohit sharma पुल मार के आउट हो जाते हैं। आपको बता दें कि rohit sharma ने पुल मारा और वो आउट हो गए। और बॉल किसने फेंकी थी? kagiso rabada ने। kagiso rabada बार बार वही बॉल फेंक कर rohit sharma को टेस्ट कर रहे थे और आखिरकार rohit sharma ने अपना आपा खोया और उन्होंने उस पर पुल मार दिया और वो सीधा फील्डर के हाथ में चल गया। आपको बता दें कि kagiso rabada ने rohit sharma को आउट करके एक बहुत बड़ा इतिहास बना दिया है, एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड तोड़ दिया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। अभी तक इंटरनेशनल cricket में rohit sharma को सबसे ज़्यादा बार tim southee ने आउट किया था, जो कि न्यूजीलैंड के पेसर हैं, और अब tim southee का रिकॉर्ड तोड़ दिया kagiso rabada ने, क्योंकि अभी तक kagiso rabada ने rohit sharma को इंटरनेशनल cricket में सिर्फ बारह बार ही आउट किया था, लेकिन अब तेरह बार आउट कर चुके हैं rohit sharma को kagiso rabada, और पहले बॉलर बन चुके हैं जिन्होंने rohit sharma को इंटरनेशनल cricket में सबसे ज़्यादा बार आउट किया है। फिलहाल आपको बता दें मैच का हाल, तो टीम इंडिया की हालत इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, क्योंकि आपके टॉप थ्री बल्लेबाज जो थे वो पहले सेशन में आउट हो चुके हैं। आपको क्या लगता है कि क्या इंडिया आज अच्छा खासा स्कोर बना सकती है या फिर नहीं? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।